हेलो दोस्तों मेरा नाम है अनीज और आप दिक रहे हैं मेरा यूटीब चैनल पाक टिकनावेजीज आज की जो हमारी टापिक है वो इस बारे में है के DVR में हार्डिस्क को किस तरह इंस्टाल किया जाता है डी आरम में हार्डिस इंटालेशन किसे तरह की जाती है, और हार्डिस को चैंच की साच करती है? तो चलिए चलते है वीडियो के तेरे अच्छा ti Helena दोस्तों यह हमारे पास है एक हार्डिस्क यह sata का hardest है, DVR और NVR में जो hard Race लगता है उस का पूट जो है ना SATA होता है या SATA hard drive उसको बोलते हैं यह हमारे पास DVR है नहीं जब बोलते ही इसे कोखेस में HD заб – installation किस तरह करते हैं यह इसमें एक वोर चैनल का DVR है विजिटर विडियो रिकार्डर जिसे कहते हैं इसके साथ चार केमरे लगते हैं इसके साथ एक माउस एक जिसे इसको अपरेट किया जाता है एक पाउर एडाप्र है इसके साथ और यह हार ड्राइव की स्कूर्स है इसके साथ और यह यूजर मेनुल है और रिमोट का अचलिए इसको सेक्टर करते हैं हाँ ड्राइव की इंस्टालेशन के लिए पहले हमें जर्ना विवियार को स्कूर्ड्राइवर की मतर्चे पूलना होगा यह जो स्कूर्स क्यान करते हैं क्यान करते हैं तो यह हमारे पास VR की अंदर की मेंटर केश है, यह एक SATA का data cable है जो VR को लगता है, यह इसका hard drive का power cable है, इसके बाद power cable लगाना है, इसके बाद power cable लगाना है, इसके बाद hard drive को कुछ इस तरीके से DVR में या NVR में fix करना है, और नीचे से इसके नीचे से स्क्रूज लगाना है, यह सुराख चुचा है, यह hard drive की स्क्रूज के लिए, तो हमने एक स्क्रूज इदर लगाना है, जो लिए दिसका जो पर लिए , आइ आड़र के लाना है भाड़र के णृर्थ के लिए ह common two five öğ your power cable लगाना है gustive drive की और यह साता पोड की data cable है, जो झाल झाल